Hello friends, welcome to Xmart Creator. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप zoom एप्लीकेशन पर पासवर्ड चेंज कैसे कर सकते हैं और अपने पासवर्ड को अपडेट कैसे कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाल बटन को दबाकर चैनल को SUBSCRIBE कर लें और उसके बगल के बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेट कर लें। अगर आप भी सीखना चाहते हैं कि आप zoom एप्लीकेशन में अपने पासवर्ड को चेंज कैसे कीजिएगा या उसे अपडेट कैसे कीजिएगा तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। zoom एप्लीकेशन में पासवर्ड चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में zoom एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अगर zoom एप्लीकेशन में अगर पहले से आपने साइन इन करके रखा हुआ है तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अगर आपने zoom एप्लीकेशन पर साइन इन करके नहीं रखा है तो आपको सिंपली पहले इसमें साइन इन कर लेना है। उसके बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस है जो देखने को मिल जाता है। उसके बाद आपको सिंपली राइट साइड में एक सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो आपको सिंपली उस पर एक क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस है जो देखने को मिल जाएगा, जहां सबसे ऊपर में आपके यूजर आईडी, यूजर नेम आपको दिख रहा है, तो आपको सिंपली एक क्लिक उस पर कर लेना है। क्लिक करते ही आपको कुछ इस तरह का नया इंटरफेस है जो देखने को मिल जाएगा, जहां पर आपको एक अपडेट पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। आपको सिंपली एक क्लिक उस पर भी कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जैसा देख सकते हैं लिख रहा है ओल्ड पासवर्ड, न्यू पासवर्ड और कंफर्म। आपको सिंपली ओल्ड पासवर्ड के रूप में zoom एप्लीकेशन में अकाउंट क्रिएट करते समय जो पासवर्ड डाला था वही पासवर्ड इसमें आपको टाइप कर लेना है। ओल्ड पासवर्ड टाइप कर लेने के बाद आपको सिंपली न्यू पासवर्ड वाले पे क्लिक करना है और आप अब जो नया पासवर्ड क्रिएट करना चाहते हैं वो पासवर्ड अपने मन से आपको इसमें टाइप कर लेना है। यहाँ पर आपने जो न्यू पासवर्ड टाइप किया है वही पासवर्ड आपको कंफर्म वाले पे भी टाइप कर लेना है और ऊपर में आपको एक सेव का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको सिंपली सेव वाले ऑप्शन पर एक क्लिक कर देना है। पासवर्ड चेंज होने के बाद आपका zoom एप्लीकेशन से है ऑटोमेटिक जो लॉग आउट हो जाएगा। तो आपको सिंपली अभी जो न्यू पासवर्ड आपने क्रिएट किया था उस पासवर्ड को डालकर आपको सिंपली फिर से इसमें साइन इन कर लेना है। आप यहाँ पर जैसा देख सकते हैं कि मैंने जो न्यू पासवर्ड क्रिएट किया था अभी उसी पासवर्ड को मैंने सिंपली इसमें टाइप करके लॉगिन कर लिया हूँ, साइन इन कर लिया हूँ। तो इस तरह से आपका जो पासवर्ड है जो आप चेंज कर सकते हैं।